गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम National Income का सेकेंड पार्ट देखेंगे। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। ये सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम है, लीकेज एंड इंजेक्शन है, स्टॉक एंड फ्लो है। पहले हम सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम देखेंगे कि ये सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम क्या है, फिर देखेंगे इसमें लीकेज एंड जो इंजेक्शन है उसका क्या इंपॉर्टेंस है। थर्ड पॉइंट देखेंगे स्टॉक एंड फ्लो। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यह देखेंगे किसी भी इकॉनमी में कितने सेक्टर होते हैं। जनरली जो माइक्रो इकोनॉमिक्स है उसमें देखेंगे तो इकॉनमी में चार सेक्टर बताए गए हैं। माइक्रो इकोनॉमिक्स के इसमें देखेंगे तो इसमें किसी भी इकॉनमी में चार सेक्टर हैं और चार सेक्टर के बारे में हमको पढ़ना है। इसमें फर्स्ट आप देखेंगे हाउस होल्ड सेक्टर, सेकेंड है प्रोड्यूसर सेक्टर, थर्ड है गवर्नमेंट सेक्टर, फोर्थ है एक्सटर्नल सेक्टर। इसमें जो हाउस होल्ड सेक्टर है उसमें उनको इंक्लूड किया जाता है जो कंजम्पशन वर्क करते हैं। मेन जो कंज्यूमर है वह हाउस होल्ड सेक्टर में इंक्लूड होता है। और <clears throat> सेकेंड जो लैंड, लेबर, कैपिटल या एंटरप्रेन्योरशिप स्किल जिसके पास होती है वह हाउस होल्ड सेक्टर में आता है। हम अपने को जनरली हाउस होल्ड सेक्टर में इंक्लूड कर सकते हैं। ये हाउस होल्ड सेक्टर है जो मार्केट में जाता है, चीज़ें परचेज करता है, कंज्यूम करता है, एक्सपेंडिचर करता है। किसी भी कंपनी को लेबर की रिक्वायरमेंट है, जॉब के लिए हम जाते हैं, हमारे पास लैंड है उसको हम देते हैं किसी कंपनी को, हमारे पास कैपिटल है बैंक में हम उसको देते हैं या उसका यूज करते हैं किसी प्रोडक्टिव वर्क में, इसलिए हम हाउस होल्ड सेक्टर में आते हैं। सेकेंड है प्रोड्यूसर सेक्टर। यह जो प्रोड्यूसर सेक्टर है, सिंपल जो कंपनियां होती हैं, फर्म होती हैं, उनको जो कंपनीज या फर्म होती है उन्हीं को हम प्रोड्यूसर सेक्टर बोलते हैं। इनका वर्क है प्रोडक्शन वर्क। जितने भी प्रोडक्शन वर्क होता है, जितनी भी कंपनियां हैं, वह कोई पेन बनाने वाली कंपनी हो, नोटबुक बनाने वाली कंपनी हो, बुक बनाने वाली कंपनी हो, सब इस प्रोड्यूसर सेक्टर में इंक्लूड होती हैं। इस इन फर्म का वर्क होता है वह लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्रेन्योरशिप स्किल का यूज करके इन सबको मिक्स करके एक साथ और किसी न किसी गुड्स या सर्विसेज का प्रोडक्शन करे। तीसरा होता है गवर्नमेंट सेक्टर। जो पूरे इकॉनमी में जितने भी वर्क होते हैं सबको चार पार्ट में बांटा गया। थर्ड गवर्नमेंट सेक्टर। गवर्नमेंट के बारे में आप जानते हैं, सोशल वर्क करना, किसी कंट्री के लिए बजट बनाना, डिफेंस की व्यवस्था, लॉ एंड ऑर्डर की सारी व्यवस्थाएं गवर्नमेंट सेक्टर करती है।
फोर्थ है एक्सटर्नल सेक्टर। हम हर गुड्स या सर्विसेज का प्रोडक्शन करना किसी भी कंट्री के लिए पॉसिबल नहीं होता, इसलिए हम अदर कंट्रीज से भी, हम वर्ल्ड के अदर कंट्रीज से भी हमारा बिजनेस होता है, हमारा ट्रेड होता है, इसलिए फोर्थ सेक्टर एक्सटर्नल सेक्टर है। यह माइक्रो इकोनॉमिक्स में देखेंगे तो चार सेक्टर हैं जो पूरे इकोनॉमी में इन्वॉल्व होते हैं। हमारा जो सिलेबस है ट्वेल्थ क्लास का, उसमें हमको केवल हाउस होल्ड सेक्टर और प्रोड्यूसर सेक्टर के बारे में रीड करना है। Government sector and rest of the world sector हमारे सिलेबस का पार्ट नहीं है। बट अगर कभी यह क्वेश्चन आता है कहीं भी कि किसी भी माइक्रो इकोनॉमी में कितने सेक्टर होते हैं, तो हमको यही बताना है चार sector. First household sector, third producer sector, second producer sector, third government sector, fourth external sector, जिसको rest of the world sector भी करते हैं। ये चार सेक्टर हैं, बट हमको अपने सिलेबस में दो ही पढ़ना है, हाउस होल्ड सेक्टर और प्रोड्यूसर सेक्टर। आइए इन दोनों के पार्ट कर लेते हैं। हम सर्कुलर फ्लो के बारे में पढ़ेंगे, केवल हाउस होल्ड सेक्टर और प्रोड्यूसर सेक्टर। हमारे सिलेबस का पार्ट इतना ही है। <clears throat> जो सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम है, इसमें फर्स्ट देखेंगे बेसिक इकोनॉमिक एक्टिविटीज। जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज होती है, एक होता है प्रोडक्शन, किसी भी गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन करना। सेकेंड इकोनॉमिक एक्टिविटीज होती है उन गुड्स एंड सर्विसेज का जो प्रोडक्शन हो रहा है उनको कंज्यूम करना, उसके ऊपर एक्सपेंडिचर करके उसको कंज्यूम करना। थर्ड होता है इन्वेस्टमेंट, नए नए फर्म इस्टेब्लिश करना, नई कंपनियां बनाना, नया प्रोडक्शन वर्क करना। यह तीन बेसिक इकोनॉमिक एक्टिविटीज होती है। इसीलिए जो सर्कुलर फ्लो की थ्योरी हम पढ़ने जा रहे हैं उसमें तीन फेज हैं। फर्स्ट है प्रोडक्शन, इसमें आप फिगर के अंदर देख सकते हैं फर्स्ट सेकेंड थर्ड पॉइंट लिखा हुआ है। जो बेसिक इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ तीन है उन्हीं के वही थ्री फेज बताया गया है सर्कुलर फ्लो के लिए। फर्स्ट है production of goods and services, यह फर्स्ट इकोनॉमिक एक्टिविटी है प्रोडक्शन। इसमें कंपनियां हैं, फर्म है, जो भी है वो प्रोडक्शन का वर्क करते हैं गुड्स एंड सर्विसेज का। सेकेंड चलेंगे जनरेशन ऑफ इनकम और डिस्ट्रीब्यूशन। जब कंपनियां प्रोडक्शन करेंगी तो प्रोडक्शन करेंगी तो उसमें जो भी लैंड यूज हुआ है या एंटरप्रेन्योरशिप का यूज हुआ है या कैपिटल का यूज हुआ है, सबको वह जॉब, सिंपल अगर वर्ड में समझे हम तो हम किसी कंपनी में जॉब करते हैं तो हमको उस रिटर्न में सैलरी मिलती है। जो भी वर्क वहाँ इन्वॉल्व है वर्क में सबको इनकम मिलेगी, कंपनियों की तरफ से इनकम दी जाएगी। वह सेकेंड सेक्शन है जनरल जनरेशन ऑफ इनकम।
थर्ड है, जब इनकम आएगी तो वह एक्सपेंड होगी, एक्सपेंड होगी तो यह तीन फेज हैं सर्कुलर फ्लो के। पहले प्रोडक्शन हो रहा है गुड्स एंड सर्विसेज का, प्रोडक्शन होने से इनकम जनरेट हो रही है। जब इनकम जनरेट हो रही है तो वह इनकम जब लोगों के पास पहुंचेगी तो वह एक्सपेंड होगी। यह तीन तरह के फेज हैं सर्कुलर फ्लो के, जो मेन बेसिक इकोनॉमिक एक्टिविटी से रिलेटेड हैं, प्रोडक्शन, कंजम्पशन एंड इन्वेस्टमेंट। तीन फेज के आगे हम चलेंगे तो जो सर्कुलर फ्लो है उसको दो पार्ट में बांट दिया गया है, एक रियल फ्लो, दूसरा मनी फ्लो। इसको पहले देखेंगे, उसके बाद में देखेंगे सर्कुलर फ्लो थ्योरी क्या है। रियल फ्लो में क्या है, देखिए हमने जो चार सेक्टर पढ़े अभी इकोनॉमी के, उसमें हमने यह देखा कि हमारे सिलेबस में house hold sector, producer sector यानी फर्म्स, यही हमारे सिलेबस में है, तो इसी को लेकर हमको आगे पढ़ना है। इसमें देखिए रियल फ्लो, रियल फ्लो में एक हाउस होल्ड सेक्टर है, एक तरह प्रोड्यूसर सेक्टर है, या जिसको फर्म भी बोलते हैं। इसमें जो हाउस होल्ड सेक्टर है उसके पास लैंड, लेबर, कैपिटल और इंटरप्रेन्योरशिप स्किल होती है, जो वह प्रोड्यूसर सेक्टर को अवेलेबल कराता है। या प्रोड्यूसर सेक्टर या फर्म्स जो है उनको जब लैंड की ज़रूरत होती है, लेबर की ज़रूरत होती है, कैपिटल की ज़रूरत होती है, इंटरप्रेन्योरशिप स्किल की ज़रूरत होती है, यह फर्म हाउस होल्ड सेक्टर से लेती है अपने यूज के लिए, और सबका एक साथ यूज करके वो गुड्स और सर्विसेज का प्रोडक्शन करती है। अब रियल फ्लो में क्या है, इसमें मनी आप कहीं नहीं देखेंगे। इसमें आप देखेंगे factor services house hold sector ने अवेलेबल कराई किसको, प्रोड्यूसर सेक्टर को, और प्रोड्यूसर सेक्टर ने उन factor services land, labour, capital और इंटरप्रेन्योरशिप जो है उसका यूज किया, सबका यूज करके उसको गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन किया। तो यह रियल फ्लो है। इसमें factor services house hold sector से प्रोड्यूसर सेक्टर लेता है और उनको एक साथ यूज करके गुड्स और सर्विसेज का प्रोडक्शन करता है। सेकेंड है मनी फ्लो, जिसको नॉमिनल फ्लो भी बोलते हैं। इसमें सिंपल सा है, जब house hold sector producer sector को फैक्टर सर्विसेज अवेलेबल कराएगा, land, labour, capital, entrepreneurship skill, तो उसके बदले में उनको पेमेंट मिलेगा। तो यह प्रोड्यूसर सेक्टर क्या करता है, फैक्टर सर्विसेज के बदले हाउस होल्ड सेक्टर्स को पेमेंट करता है मनी में, और यह जो इनको इनकम होती है हाउस होल्ड सेक्टर को पेमेंट से, यह क्या करते हैं, एक्सपेंड करते हैं। जो प्रोड्यूसर सेक्टर ने गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस की है उसके ऊपर एक्सपेंड करते हैं। इसमें मनी का फ्लो है, इसलिए इसका मनी या नॉमिनल फ्लो नाम है। इसमें फर्स्ट देखेंगे प्रोड्यूसर सेक्टर फैक्टर सर्विसेज के बदले में हाउस होल्ड सेक्टर को पेमेंट करता है। वह जो इनकम होती है हाउस होल्ड सेक्टर को, वह प्रोड्यूसर या फर्म द्वारा जितना भी प्रोडक्शन होता है उसके ऊपर पूरा एक्सपेंड कर देता है house hold sector. Second part में केवल मनी का फ्लो है, इसलिए मनी फ्लो बोलते हैं। फर्स्ट पार्ट में केवल फैक्टर सर्विसेज, गुड्स और सर्विसेज का फ्लो है, इसलिए इसको रियल फ्लो बोलते हैं। यह और आसानी से समझ में आएगी जब आगे हम इसको सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम, अभी हमने देखा कि चार सेक्टर इकॉनमी में होती है, बट हमको दो सेक्टर के बारे में पढ़ना है, हाउस होल्ड और प्रोड्यूसर यानी फर्म सेक्टर। तो इसमें circular flow of income in a two sector economy, इसमें आप देखेंगे वन फोर एरो बने हुए हैं, one two three four. In four arrow के थ्रू हमको इस सर्कुलर फ्लो के सिस्टम को समझना है। इसमें फर्स्ट आप देखिए, <clears throat> जब भी फर्म सेक्टर को प्रोडक्शन करना होता है तो वह हाउस होल्ड सेक्टर से फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन का यूज करती है। हाउस होल्ड सेक्टर से एरो का डायरेक्शन आप इसको ध्यान देना है। हाउस होल्ड सेक्टर्स जो है फर्म सेक्टर को लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्रेन्योरशिप अवेलेबल कराएगा। पॉइंट नंबर वन, जो एरो ब्लैक कलर की बनी हुई है, इसमें आप देखेंगे तो हाउस होल्ड सेक्टर फर्म सेक्टर को land, labour, capital, entrepreneurship skill available कराए, क्योंकि इसके बिना कोई भी प्रोडक्शन वर्क होना पॉसिबल नहीं है। अब रेड एरो पर जाइए, पॉइंट टू, जब यह फैक्टर सर्विसेज अवेलेबल कराएगी फर्म को तो फर्म या हाउस होल्ड सेक्टर फ्री में नहीं देगा, उसको उसके रिटर्न में कुछ ना कुछ चाहिए। तो फर्म जो है, जो हाउस होल्ड सेक्टर द्वारा लैंड अवेलेबल कराया जाएगा उसके बदले में उसको रेंट मिलेगा। जो फर्म द्वारा लेबर लेबर अवेलेबल कराएगा फर्म को हाउस होल्ड सेक्टर, उसके बदले में लेबर को वेजेज मिलेंगे। जो हाउस होल्ड सेक्टर फर्म्स को कैपिटल अवेलेबल कराएँगे, कैपिटल के बदले इंटरेस्ट मिलेगा। और जो हाउस होल्ड सेक्टर फर्म्स को इंटरप्रेन्योरशिप स्किल अवेलेबल कराएँगे उसके बदले में उनको प्रॉफिट मिलेगा। तो यह पॉइंट वन और टू, हाउस होल्ड सेक्टर ने फर्म सेक्टर को land, labour, capital, entrepreneurship available कराई, जिसके रिटर्न में लैंड को रेंट, लेबर को वेज, कैपिटल को इंटरेस्ट एंड इंटरप्रेन्योरशिप स्किल को प्रॉफिट, यह फर्म ने रिटर्न में दिया। अब पॉइंट थ्री पर चलिए, रेड एरो का आप अब इसका डायरेक्शन देखिए, हाउस होल्ड सेक्टर से फर्म सेक्टर की तरफ है, यानी जो भी wages, rent, interest, profit household sector को मिला वह पूरा क्या करेगा, एक्सपेंड करेगा किसके ऊपर, फर्म से जो प्रोडक्शन हो रहा है उसके ऊपर। पॉइंट चार देखिए, इस ब्लैक एरो का डायरेक्शन भी चेक करिए, फर्म्स गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन करती हैं फैक्ट्रियाँ, वह हाउस होल्ड सेक्टर को अवेलेबल कराते हैं। इसमें यह चार पॉइंट हुए, उसमें आप पॉइंट फर्स्ट और पॉइंट फोर्थ, अभी आपने पढ़ा real flow and money flow, इन दोनों को इसमें एक साथ देख सकते हैं। जो पॉइंट वन है और पॉइंट फोर्थ है। पॉइंट वन में हमें house hold sector firm sector को factor of production, land, labour, capital, entrepreneurship available करा रहा है। फोर्थ आप देखेंगे तो फर्म इन सब चारों का यूज करके गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन कर रही है। जो ब्लैक कलर की दोनों एरो बनी हुई है, वन और फोर्थ, इसको हम बोल सकते हैं, आप बगल देखिए रियल फ्लो, इसमें मनी कहीं इन्वॉल्व नहीं है, फिजिकल फ्लो है। तो ये इसमें जो हाउस होल्ड फर्म्स के बीच पॉइंट वन और पॉइंट फोर्थ ब्लैक कलर की एरो का जो सर्कल, सर्कल है, जो मूवमेंट है, उसको हम रियल फ्लो उसी को बोलते हैं।
सेकेंड और थर्ड देखिए, सेकेंड में firm wages, rent, interest, profit money में अवेलेबल कराती है हाउस होल्ड सेक्टर को। हाउस होल्ड की इनकम हो गई, वह इनकम को हाउस होल्ड फिर क्या करता है, फर्म के ऊपर एक्सपेंड कर देता है, वो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर के रूप में। तो सेकेंड और थर्ड जो रेड कलर की दोनों एरो है, इसी को हम बोल सकते हैं मनी फ्लो या नॉमिनल फ्लो। इसको हमको ध्यान देना है। यह दो ही सेक्टर है, केवल हाउस होल्ड और फर्म, इसलिए पूरी इनकम इसी सर्कल में गोल गोल घूमती रहती है, न ही उसमें नई इनकम कोई इंक्लूड होगी, न ही इसमें से कोई इनकम बाहर जाएगी, क्योंकि हम केवल दो सेक्टर ले रहे हैं इसमें, हाउस होल्ड और फर्म, या कंपनी प्रोडक्शन, जो प्रोडक्शन वर्क है वो फर्म है और हाउस होल्ड सेक्टर है, ये दो है, इन्हीं के पास इनकम, फर्म से इनकम जनरेट होकर हाउस होल्ड के पास आएगी, हाउस होल्ड पूरी इनकम को एक्सपेंड कर देगा फर्म के ऊपर, कोई भी इनकम किसी के पास सेव नहीं हो रही है, पूरी जितनी भी इनकम, इतना भी मनी है वो इसी सर्कल में गोल गोल घूम रहा है। हाउस होल्ड से जाएगा फर्म के पास एक्सपेंड होके, एक्सपेंड होके फर्म के पास, फर्म से प्रोडक्शन करेगी और जो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन का यूज करेगी तो वेज, रेंट, इंटरेस्ट और प्रॉफिट के रूप में फिर हाउस होल्ड के पास आएगा। हाउस होल्ड फिर कंजम्पशन एक्सपेंडिचर करेगा, फिर फर्म के पास जाएगी वो इनकम, फिर firm wages, rent, interest and profit देगा तो फिर वो हाउस होल्ड के पास आएगी। ऐसे ही पूरी इनकम गोल गोल इसी में घूमती रहती है, इसमें कोई चेंज नहीं आएगा। इसमें हम नीचे देख सकते हैं दो रीज़न है इसके, कोई भी नए नए रिसोर्स का की डिस्कवरी नहीं हो रही है, यह एक रीज़न है। दूसरा है कोई भी नई टेक्नोलॉजी यूज नहीं हो रही है, जैसा है एजम्पशन है कि कोई भी चेंज नहीं है, टेक्नोलॉजी में कोई चेंज नहीं है, कोई भी नए रिसोर्सेज के बारे में जानकारी नहीं है, जो है उस वही इस सर्कल में इनकम गोल गोल घूमती रहती है, इसमें कोई चेंज नहीं होता। हाउस होल्ड से फर्म के पास, फर्म से हाउस होल्ड के पास, हाउस होल्ड से फर्म के पास, फर्म से हाउस होल्ड के पास, यही है सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम। इसमें एक चीज़ और देखते हैं, बैंकिंग सिस्टम। जब बैंकिंग सिस्टम इसके साथ जुड़ जाता है, कभी-कभी ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि circular flow of income in a two sector economy with financial system. Financial system में दो चीज़ें होती हैं, हाउस होल्ड और फर्म। हाउस होल्ड कुछ सेविंग कर सकता है, फर्म कुछ सेविंग कर सकती है। इसमें हमने देखा सर्कुलर फ्लो में कोई सेविंग नहीं है, हाउस होल्ड पूरी इनकम को फर्म के प्रोडक्शन पर एक्सपेंड करता है, फर्म पूरी इनकम को अपने डिस्ट्रीब्यूट करती है हाउस होल्ड में, यह सर्कल में घूमता रहता है। जब आगे हम देखेंगे इसको तो इसमें हाउस होल्ड और फर्म के साथ अब फाइनेंशियल मार्केट यानी बैंकिंग सिस्टम देख रहे हैं। तो इसमें हाउस होल्ड भी कुछ इनकम अपनी सेव कर सकता है, फर्म भी कुछ इनकम सेव कर सकता है। इसके पहले हमने देखा कि इसमें कोई चेंज नहीं होता है, जो मनी है वह हाउस होल्ड से फर्म के बीच में सर्कल में घूमती रहती है। बट अगर हाउस होल्ड ने सेविंग किया या फर्म ने सेविंग किया किसी बैंक में, तो वह इनकम इस सर्कल से बाहर चली जाएगी। यह सिंपल चीज़ है, इसको ध्यान देना है। जब हाउस होल्ड ने किसी बैंक में कुछ पैसे सेव कर दिए या फर्म ने कुछ पैसे बैंक में सेव कर दिए, तो वह जो सेविंग है वह इस सर्कल से बाहर चली जाएगी, उसको बोलते हैं लीकेज।
उसको लीकेज बोलते हैं, और सर्कल से बाहर जो इनकम जाएगी उसको लीकेज बोलते हैं। सेविंग क्या है? हाउस होल्ड और फर्म ने कुछ सेविंग की, फर्म किसी फर्म ने बैंक में सेव कर लिया है, हाउस होल्ड ने किसी बैंक में सेव कर दिया, तो यही सेविंग क्या होती है? यही सेविंग लीकेज होती है, लीकेज होकर बाहर चली जाती है बैंक में। अब कभी-कभी हमको ज़रूरत होती है, हमको लैंड परचेज करने हैं, हमको कार परचेज करनी है, हाउस होल्ड्स को या फर्म को मशीनरी लेनी है, लैंड परचेज करना है, उनको भी नई बिल्डिंग बनाना है, तो हम लोन भी लेते हैं बैंक से। इसमें हाउस, एक चीज़ ध्यान दीजिए, हाउस होल्ड्स के सामने केवल सेविंग का एरो बना हुआ है, यहाँ बोरोविंग का एरो नहीं बना है, वह भी चाहिए, यह मिस है इस फिगर में। हाउस होल्ड भी बोरोविंग करता है, फर्म भी बोरोविंग करता है, दोनों सेविंग भी करते हैं, दोनों बोरोविंग भी करते हैं। जब हाउस होल्ड ने या फर्म ने लोन लिया बैंक से तो वह फिर सर्कल में ऐड होगा, इसलिए इसको इंजेक्शन बोलते हैं। फर्म या हाउस होल्ड कुछ सेव करेंगे फाइनेंशियल मार्केट में तो वह क्या है, वह सर्कल से बाहर चला जाता है, इसलिए उसको लीकेज बोलते हैं। और जब हम कुछ लोन लेते हैं हाउस होल्ड या फर्म बैंक से, तो वह फिर वह लोन फर्म या हाउस होल्ड के पास आता है और ऐड होता है सर्कल में, इसलिए इसको इंजेक्शन बोलते हैं। तो ये फाइनेंशियल सेक्टर होने के बाद इंजेक्शन और लीकेज दो नई चीज़ें जुड़ जाती हैं। इसमें आप देख सकते हैं लीकेज वही है जो सर्कल से बाहर जाता है, इंजेक्शन वही है जो सर्कल के अंदर आता है। यही दोनों में बस डिफरेंस है। इसमें देख सकते हैं सेविंग लीकेज है, कोई इन्वेस्टमेंट है तो वह इंजेक्शन है। ये तीन ही चीज़ें होती हैं जो लीकेज होती है और इंजेक्शन होती है। इसके साथ एक और कंसेप्ट है इसमें stock and flow. Stock simple छोटा डिफरेंस है इनमें। स्टॉक जो है किसी एक पॉइंट ऑफ टाइम पर स्टॉक का मेजरमेंट होता है और फ्लो एक पीरियड ऑफ टाइम में होता है। अगर स्टॉक के लिए हम एग्जांपल ले पॉपुलेशन, पॉपुलेशन की जब हम बात करते हैं तो किसी पार्टिकुलर डेट पर बात करते हैं, पार्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम। जैसे थर्टीन जून ट्वेंटी ट्वेंटी को इंडिया की पॉपुलेशन कितनी है, जून ट्वेंटी ट्वेंटी को पॉपुलेशन कितनी हम नहीं बोल सकते, उसमें एक पॉइंट ऑफ टाइम बताना पड़ेगा। पॉपुलेशन की बात करनी है, स्टॉक में आता, पॉपुलेशन स्टॉक में आता है किसी कंट्री की, सपोज that India की पॉपुलेशन थर्टीन जून ट्वेंटी ट्वेंटी को कितनी है, यह एक पॉइंट ऑफ टाइम की बात करता है, वह स्टॉक होता है। जबकि फ्लो एक पीरियड ऑफ टाइम है, जैसे एक्सपेंडिचर ऑफ मनी, फ्लो में आता है एक्सपेंडिचर ऑफ मनी। हम अपने पर्सनल एक्सपेंडिचर की बात करें तो हम यह नहीं कह सकते कि हमको एक पीरियड ऑफ टाइम में बताना पड़ता है, जैसे जून में हमारा कितना एक्सपेंडिचर हुआ या लास्ट वीक में हमारा कितना एक्सपेंडिचर हुआ, तो ये क्या है, पीरियड ऑफ टाइम है। जब किसी पीरियड ऑफ टाइम में किसी चीज़ की बात की जाती है तो वो फ्लो होता है, और किसी पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पर किसी की बात की जाती है तो स्टॉक होता है। यह स्टॉक और फ्लो है। इसमें कुछ क्वेश्चन हैं जिनको आपको पढ़िए, ठीक से पढ़कर और इसको सॉल्व करने का प्रयास करना है।